पीएफआई को पांच साल के लिए बैन कर दिया गया है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ नागपुर में RSS मुख्यालय के आसपास सुरक्षा बढ़ा दी गई है। अब सरकार की इस दोहरी पॉलिसी के बाद सरकार विपक्ष के निशाने पर आ गई है और पूरे मामले में राजनीति भी शुरू हो गई है। कैसे पीएफआई को बैन करने के बाद घिरी सरकार और अब विपक्ष कर रहा है क्या मांग, देखिए रिपोर्ट में।
Popular Front of India और उसके सहयोगी संगठनों पर सरकार की तरफ से पांच साल के लिए बैन लगाए जाने के बाद से राजनीति तेज हो गई है और विपक्ष सरकार के इस फैसले पर आपत्ति तो नहीं जता रहा, लेकिन राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ विपक्ष के निशाने पर आ गया है और अब RSS को बैन करने की मांग तेज हो गई है। कांग्रेस सांसद जयराम रमेश ने अपने बयान में कहा कि कांग्रेस हमेशा से सांप्रदायिकता के खिलाफ रही है। कांग्रेस की नीति हमेशा से बिना किसी डर और समझौते के सांप्रदायिकता से लड़ने की रही है। हम हर उस विचारधारा और संस्था के खिलाफ हैं जो हमारे समाज का धार्मिक ध्रुवीकरण करने के लिए पूर्वाग्रह, नफरत, कट्टरता और हिंसा का सहारा लेती है। कांग्रेस ने अपने बयान में इशारों ही इशारों में RSS पर निशाना साधा। इसके अलावा राष्ट्रीय जनता दल के प्रमुख लालू प्रसाद यादव ने कहा, पीएफआई की तरह जितने भी नफरत और द्वेष फैलाने वाले संगठन हैं, सभी पर प्रतिबंध लगना चाहिए, जिसमें RSS भी शामिल है। सबसे पहले RSS को बैन करिए, ये उससे भी बदतर संगठन है। RSS पर दो बार पहले भी बैन लग चुका है। सबसे पहले RSS पर प्रतिबंध लौह पुरुष सरदार पटेल ने लगाया था। एआईएमआईएम चीफ Asaduddin Owaisi ने कड़ी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि हम पीएफआई की सोच का पहले ही विरोध करते आए हैं, लेकिन इस पर प्रतिबंध बिल्कुल गलत है। उन्होंने आगे कहा कि अपराध करने वाले कुछ व्यक्तियों के कार्यों का मतलब ये नहीं है कि संगठन को ही प्रतिबंधित किया जाए। सरकार दक्षिणपंथी बहुसंख्यक संगठनों पर बैन कब लगाएगी? ऐसे संगठनों को क्यों संरक्षण दिया जा रहा है? वहीं केरल कांग्रेस के सांसद कोडिकुन्निल सुरेश ने कहा कि सिर्फ पीएफआई पर ही बैन क्यों लगाया गया, RSS पर भी बैन लगाया जाना चाहिए। इसके अलावा Social Democratic Party of India यानी एसडीपीआई ने केंद्र सरकार के इस फैसले का विरोध किया है। उन्होंने कहा है कि पीएफआई पर बैन लगाना भारतीय संविधान और लोकतंत्र पर हमला है। बयान में कहा गया कि देश में अघोषित आपातकाल लागू है। इधर विपक्ष RSS पर बैन की मांग कर रहा है, उधर संघ के मुख्यालय की सुरक्षा बढ़ा दी गई है, जिसने एक बार फिर विपक्ष को सवाल खड़े करने का मौका दे दिया है। dblive ki report.